साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में मैं आपको काली सरसों की कुछ मुख्य हाइब्रिड वैरायटीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिनकी बुवाई का अब समय लगभग आने में ही है, क्योंकि अब सितंबर लग चुका है और सितंबर में लगभग 20 सितंबर के बाद में आप इसकी बुवाई करेंगे और तैयारियाँ करने वाले किसान साथी भी तैयारियाँ करने लग चुके हैं। तो खेतों की तैयारियाँ आप करना शुरू कर दीजिए, लेकिन बीस सितंबर के बाद में ही इसकी बुवाई सही रहेगी। और हाइब्रिड किस्मों की जहाँ तक बात है, मैं आपको चार ऐसी हाइब्रिड मुख्य किस्में बताने जा रहा हूँ जिनकी उपज लगभग 2022 में बहुत अच्छी रही है और उम्मीद है कि 2023 में भी इनकी उपज अच्छी रहेगी। साथियों, सबसे पहली जो मुख्य किस्म है वो यहाँ पर पायोनियर की पैंतालीस एस छियालीस है और पैंतालीस एस छियालीस की 2022 में अच्छी पैदावार रही है। और इसके अगर पकने के समय की बात करें तो 125 से 130 दिन के अंदर ये पक जाती है। साथियों, अगर एक फली के दानों की बात करें तो 15 से 16 दाने एक फली में इसमें आसानी से हो जाते हैं और फली थोड़ी लंबी भी रहती है और फली की मात्रा भी ज़्यादा रहती है पत्तियों पर, ठीक है, तने में फली की मात्रा भी ज़्यादा रहती है। पौधे की ऊंचाई की अगर बात करें तो 160 से 180 सेंटीमीटर तक इसकी ऊंचाई बढ़ जाती है, मतलब बढ़वार में ये पूरी बढ़ जाती है। और इसकी उपज की अगर बात करें तो पंद्रह से बारह से पंद्रह क्विंटल प्रति एकड़ तक इसकी उपज हो जाती है। तो पैदावार भी इसकी अच्छी है। और तेल की मात्रा की अगर बात करें तो कंपनियां तो बयालीस परसेंट तक तेल की मात्रा बताती हैं, लेकिन जब हम तेल निकलवाने जाते हैं तो उसमें तैंतीस परसेंट तक ही तेल निकलता है, इससे ज़्यादा तेल की मात्रा नहीं निकल पाती है। आप सभी ने देखा भी होगा प्रैक्टिकली, कहने के लिए ये कुछ भी कहें लेकिन तैंतीस परसेंट तक ही ऑयल कंटेंट इसमें निकलता है, ठीक है। तो साथियों, पायोनियर की पैंतालीस एस छियालीस अच्छी वैरायटी है। अगर इसकी बात करें कि इसकी बुवाई हम कहाँ-कहाँ कर सकते हैं तो देखिए मैदानी इलाकों में इसकी बुवाई बहुत ज़बरदस्त होती है। पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में, हिमाचल में। हिमाचल में इसकी उपज इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी हिमाचल में इसकी बुवाई होती है। बिहार में इसकी पैदावार काफ़ी अच्छी रही है। तो साथियों, इन राज्यों में इसकी बहुत अच्छी, राजस्थान में भी ये काफ़ी हद तक इसकी बुवाई बहुत ज़्यादा होती है और इसकी उपज भी अच्छी रही है। साथियों, दूसरी हाइब्रिड किस्म यहाँ पर वायर कंपनी की बावन बाईस है। अगर शाखाओं की बात करें तो इसमें फुटाव बहुत ज़्यादा होता है, तो जिन भी किसान साथियों के खेतों में जर्मिनेशन थोड़ा कम होता है वो किसान साथी खासकर वायर की बावन बाईस की बुवाई करें। और जहाँ पर चिकनी मिट्टी ज़्यादा है, पानी ज़्यादा रुक जाता है उन खेतों में, अगर वहाँ सरसों की बुवाई उन्हें करनी पड़ रही है मजबूरी बस, तो वो यहाँ पर वायर की बावन बाईस बुवाई करें, क्योंकि ऐसे खेतों में जर्मिनेशन थोड़ा कम होता है और जर्मिनेशन कम होने की वजह से हमें फुटाव की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसी खेतों में आप बावन बाईस का उपयोग करेंगे तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे।
साथियों, अगर बात करें यहाँ पर कि इसकी उपज कितनी हो जाती है तो 12 से 15 क्विंटल प्रति एकड़ तक ये उपज देने में सक्षम है। और अगर देखा जाए पकने के समय की तो 115 से 125 दिन में ये पक जाती है। साथियों, ये अगर बात करें पायोनियर की तो पायोनियर में और इसमें पकने के समय में फ़र्क है, ये पाँच से दस दिन पहले पक जाती है, ठीक है। तेल की मात्रा की अगर बात करें तो देखिए 33 परसेंट ही मैंने यहाँ पर मेंशन किया है, हालाँकि ये 42 परसेंट कंटेंट मेंशन करते हैं ऑयल का, तो यहाँ पर 33 परसेंट तक ही तेल इनका निकल पाता है। दूसरा अगर बात करें एरिया की तो देखिए हरियाणा में, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू में और बिहार में, मैदानी इलाकों में ये काफ़ी अच्छी उपज देने में सक्षम रही है और बहुत बड़े स्तर पर इसकी बुवाई होती है, ठीक है। साथियों, अगर बात करें यहाँ पर अगली किस्म की तो तीसरी जो बड़ी किस्म है वो पायनियर की पैंतालीस एस बयालीस है। पैंतालीस एस छियालीस से पहले की किस्म है, अच्छी उपज देती है और इस किस्म की अगर बात करें तो इसकी फलियाँ मोटी होती हैं, ठीक है, फली मोटी होंगी और अगर इसकी उपज की बात करें तो 12 से 15 क्विंटल तक ही ये प्रति एकड़ उपज दे देती है। पकने का समय इसका 120 से 130 दिन का रहता है। अगर पौधे की ऊंचाई की बात करूँ तो 160 से 180 सेंटीमीटर तक बढ़ जाती है, मतलब ऊंचाई इसकी पूरी रहती है। और तेल की मात्रा की बात करूँ तो 33 परसेंट तक ही तेल निकलता है, हालाँकि इन्होंने 42 परसेंट तेल मेंशन किया हुआ है और लेकिन निकलता उतना ही है, 30 से 33 परसेंट तक ही। अगर बात करें इसके एरियाओं की तो देखिए हरियाणा में, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार के मैदानी इलाकों में और पंजाब, हिमाचल में बहुत अच्छी उपज इसकी रहती है। आप इसका भी सिलेक्शन करके इसकी बुवाई कर सकते हैं, अच्छी उपज आपको मिलेगी। साथियों, चौथी किस्म है यहाँ पर श्री राम कंपनी की सोलह छियासठ। ये बड़ी फेमस किस्म है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर पायोनियर और वायर नहीं मिल पाता है, श्री राम की सोलह छियासठ बहुत अच्छी वैरायटी है। अगर बात करें इसके पकने के समय की तो 120 से 130 दिन का समय ले लेती है और 12 से 14 क्विंटल प्रति एकड़ तक पैदावार देने में सक्षम है। साथियों, अगर बात करें इसके पौधे की ऊंचाई की तो ऊंचाई इसकी लगभग 10 सेंटीमीटर तक कम रहती है दूसरी किस्मों से, 170 सेंटीमीटर तक इसकी ऊंचाई बढ़ जाती है। तेल की मात्रा ये भी 42 परसेंट लिखते हैं, लेकिन 33 परसेंट तक ही तेल निकल पाता है। और अगर बात करें एरियाओं की तो हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदानी इलाकों में इसकी अच्छी खेती की जाती है। पंजाब, हिमाचल में भी इसकी उपज अच्छी मिलती है। साथियों, ये थी चार मुख्य हाइब्रिड किस्में सरसों की, जिनमें कि आप काली सरसों की अगर बुवाई करना चाहते हैं तो इनमें से कोई भी एक किस्म का चुनाव करके उसकी बुवाई कर सकते हैं। मैं ये तो नहीं कहना चाहता कि आप इसे खरीद कर रख लीजिए, लेकिन यह है कि यहाँ पर पायोनियर की पैंतालीस एस छियालीस बहुत जल्दी से ख़त्म हो जाती है क्योंकि मार्केट में कम सप्लाई रहती है इनकी, या जो भी इनका कारण रहा हो।
लेकिन जल्दी ख़त्म होने की वजह से 45 से 46 की बुवाई कम हो पाती है। तो आ, आप यहाँ पर बीज का सिलेक्शन इन किस्मों में से करके अपने खेत के लिए लेकर रख लीजिए और जब भी समय हो तब आप बुवाई कर दीजिए। हाँ, सीड का ट्रीटमेंट ज़रूर करिए और जिससे कि आपको उपज अच्छी मिले, ठीक है साथियों। आशा करता हूँ आपको जानकारी ठीक लगी होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं रिप्लाई करूँगा। और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।